दोस्तों अगर YouTube पर आप बहुत ज़्यादा मेहनत करते हो लेकिन फिर भी अगर आपके वीडियोस पर 25, 30, 40 इससे ज़्यादा व्यूज नहीं आता है, 50, 100 व्यूज आता है, इससे ज़्यादा नहीं आता है, तो यहाँ पर दोस्तों काम करेगा आपके वीडियोस में SEO, यानी कि YouTube का SEO। दोस्तों YouTube SEO से कैसे आपका व्यूज आएगा वो चीज़ पहले देखो। यहाँ पर यहाँ पर देखो मैं अपने YT studio app को ओपन कर लेता हूँ और आपको एक वीडियो का आपको एनालिटिक दिखाता हूँ। तो देखो मेरे इस वीडियोस पर 48 घंटे में व्यूज कितना आता है और इसका जो टोटल जो व्यूज आता है वो आता है कहाँ से, यूट्यूब सर्च से। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अगर आपके वीडियोस पर व्यूज नहीं आ रहा है तो आप अपने वीडियोस में SEO करके अपने वीडियोस पर व्यूज बढ़ा सकते हो। अब देखिए यहाँ पर मैं अपना दूसरा वीडियो भी दिखाता हूँ। तो देखो इस पर भी जो व्यूज आता है टोटल 48 घंटे का व्यूज देख सकते हो और इसका भी जो व्यूज आता है वो टोटल आता है यूट्यूब सर्च से। और मेरे चैनल पर इस प्रकार का कई सारे वीडियो है जो कि यूट्यूब सर्च से व्यूज आता है, लेकिन ये वीडियो मेरा यूट्यूब सर्च में गया कैसे? अगर दोस्तों मैं यूट्यूब पर जाऊंगा, सर्च करूंगा सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, तो देखो मेरा वीडियो सबसे टॉप में दिख रहा है। अगर मैं यूट्यूब पर जाऊंगा, सर्च करूंगा थंबनेल कैसे बनाएं, सबसे टॉप में मेरा ही वीडियो दिखेगा। और इस प्रकार से एक वीडियो, दो वीडियो नहीं, कई सारे वीडियो यूट्यूब सर्च में रैंक कर रहा है, यानी कि टॉप में ट्रेंड कर रहा है। तो आखिर क्यों ट्रेंड कर रहा है? क्योंकि यहाँ पर मैंने अपने वीडियोस में करके रखा हूँ SEO और काफ़ी अच्छी तरह से SEO करके रखा हूँ, जिसके कारण मेरा वीडियो यूट्यूब सर्च में रैंक कर रहा है। और मेरे कई सारे वीडियोस में मिलियन ऑफ व्यूज भी गया है यूट्यूब सर्च से, youtube seo की मदद से। तो दोस्तों अगर आपके वीडियोस पर व्यूज नहीं आ रहा, अगर आप बहुत दिनों से परेशान हो चुके हो, 30, 40, 50, 100 इससे ज़्यादा व्यूज नहीं आता है, तो यहाँ पर काम करेगा SEO, यानी कि यूट्यूब का SEO करके आप अपने वीडियोस को यूट्यूब सर्च में रैंक करा सकते हो। जिसके बाद क्या होगा कि यूट्यूब सर्च में जाने के बाद आपका रेगुलर व्यूज आने वाला है, डेली व्यूज आने वाला है और डेली उससे अर्निंग भी होने वाला है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने यूट्यूब वीडियो में SEO करेंगे, जिसके बाद आपका वीडियो यूट्यूब सर्च में जाएगा और आपका वीडियो पर व्यूज आएगा। अब दोस्तों मैं सच्चाई अगर आपको बताऊं कि यूट्यूब का SEO एक्चुअल में जो SEO होता है वो किसी को नहीं पता है। कितना बड़ा क्रिएटर है, चाहे टेक्निकल गुरुजी हो गया या फिर कैरी मिनाटी हो गया, किसी को भी एक्चुअल SEO नहीं पता है। क्योंकि जिस दिन किसी क्रिएटर को अगर पता चल जाएगा कि यूट्यूब का SEO सच में कैसे काम करता है, तो वो अपना सारा वीडियोस को ही वायरल कर लेगा, सारा वीडियो को ही वायरल करके और अपना मिलियन ऑफ व्यूज ले आएगा। तो इसलिए किसी भी क्रिएटर को सच्चाई उसका SEO पता नहीं है। लेकिन हाँ, मैं अपने वीडियोस को किस प्रकार से रैंक कराता हूं, कैसा SEO करता हूं, आज मैं आपको वो चीज बताने वाला हूं। दोस्तों अगर मैं अपने वीडियोस में SEO करता हूं और मेरे वो SEO काम करता है, मेरा वीडियो यूट्यूब सर्च में जाता है और कई सारे वीडियो मेरे अभी यूट्यूब सर्च में रैंक कर रहा है, तो यानी कि मैं भी SEO जो करता हूं वो अच्छी तरह से होता है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि मैं अपने वीडियोस में कैसे SEO करता हूं। उसी प्रकार से अगर आप भी करते हो तो आपका वीडियो यूट्यूब सर्च में जाएगा। तो चलिए आज मैं अपने मोबाइल स्क्रीन में लाइव दिखाता हूं कि कैसे आपको अपने वीडियोस में SEO करना है। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। लेकिन इससे पहले कल का यहाँ पे Winner देख सकते हैं, तो इस भाई का चैनल का लिंक मैं अपने वीडियो डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया हूं एंड अपना कम्युनिटी पोस्ट में, तो जाके पहले भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो एंड इसके चैनल को सपोर्ट करो। और दोस्तों नेक्स्ट टाइम अगर आप Winner चाहते हैं अपने चैनल को प्रमोशन करवाना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और नीचे कमेंट बॉक्स में आपको प्यारा सा कमेंट कर देना है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट टाइम अगर आप Winner आते हैं तो आपका चैनल का लिंक मैं एक साथ दोनों जगह प्रमोशन कर दूंगा।
तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो दोस्तों मैं आ चुका हूं मोबाइल स्क्रीन में। अब चलिए आपको लाइव दिखाता हूं कि मैं अपने वीडियोस में कैसे एसईओ करता हूं और आपको कैसे एसईओ करना है। लेकिन दोस्तों एसईओ का जो स्टार्टिंग पॉइंट जो स्टार्ट होता है वो अपलोडिंग के टाइम से स्टार्ट होता है। जब अपना वीडियो को आप अपलोड करते हो तो वहीं से आपका एसईओ का काम स्टार्ट होता है। लेकिन वीडियो के एंड में जो आपको पॉइंट बताने वाला हूं उसे समझ लीजिए तो आपका वीडियो वायरल होने से कोई नहीं रोक सकता है। कैसे एसईओ करना है सच्चाई आपको एंड तक जाते जाते सारा चीज आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपको वीडियो के स्टार्टिंग में जब अपलोड करते हो तो अपलोडिंग के टाइम से आपको एसईओ का काम स्टार्ट करना है। तो चलिए मैं दिखाता हूं कैसे मैं अपने वीडियोस में एसईओ करता हूं, आपको कैसे एसईओ करना है। अब देखिए जब अपने वीडियोस को अपलोड करते हो तो यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करते हो। अब यहां पर देखिए बहुत सारे लोग यूट्यूब से करता है, बहुत सारे क्रोम ब्राउजर से अपलोड करता है। तो देखिए अब कहीं से भी अपलोड करते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, इससे कोई दिक्कत नहीं होता है। अब आपको एसईओ कैसे करना है वो चीज़ समझो। तो देखिए जब अपने वीडियो को अपलोड करते हो तो यहाँ पर आपने प्लस आइकन पर क्लिक किया, अपलोड वीडियो पर क्लिक किया। अब देखिए अपने वीडियो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। मान लीजिए मैंने अपना वीडियो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया, मेरा वीडियो पर सेलेक्ट हो चुका है। अब आपको एसईओ करना कैसे है वो चीज़ समझो। आपका यहाँ पर नंबर आता है टाइटल डालने का। तो टाइटल देखिए बहुत सारे लोग तो क्या करते हैं कि अपना वाईटी स्टूडियो ऐप में बाद में जाकर टाइटल डालता है, और बहुत सारे लोग ऐसा करता है कि कुछ भी टाइटल यहाँ पर डाल देता है। तो आपको ऐसे नहीं करना भाई। दोस्तों आप लोग एक चीज देखे हो कि जब अपने वीडियोस को अपलोड करते हो तो एक ब्लू कलर का एक पट्टी चलता है। वो पट्टी क्यों चलता है? क्योंकि आपका वीडियो को मॉनिटर करता है, उसी टाइम डिसाइड करता है यूट्यूब कि आपके वीडियो को कहां पर रैंक कराना है, किस मतलब यूट्यूब सर्च में कहां पर आपको वीडियो को दिखाना है, वो चीज अपलोडिंग के टाइम में डिसाइड करता है। तो टाइटल तो आप बाद में भरेंगे अपना वाईटी स्टूडियो में, तो फिर यूट्यूब को पता कैसे चलेगा। तो इसलिए भाई हमेशा अपने वीडियो का टाइटल आपको अपलोडिंग के टाइम ही फिल करना है, ठीक है। तो एसईओ का पॉइंट जो स्टार्ट होता है यहीं से स्टार्ट होता है। अब देखिए आपको टाइटल कैसे देना है वो चीज समझो। अब देखिए आपको एसईओ करना कैसे है वो चीज देखो। पहले अपना जब टाइटल डालते हो तो टाइटल से ही आपको स्टार्टिंग करना है। अब आपको एसईओ कैसे करना है वो चीज देखो। यहाँ पर आप जैसे कि मेरा Seo Kaise Kare ये वाली वीडियो मैं यहाँ पे अपलोड करने जा रहा हूँ। अब देखिए एसईओ आपको कैसे करना है अपने वीडियोस में, स्टार्टिंग से आपको एसईओ स्टार्ट कर देना है। तो जब भी अपना टाइटल डालते हो तो यहां पर देखिए टाइटल डालने के लिए आपको क्या करना है, यहां पर आपको जैसे कि मैं एक टाइटल डालता हूं, यहां पर लिखता हूं S E O S E O कैसे करें। चलिए मैं लिखता हूं कैसे करें, ठीक है, कैसे करें मैं लिखता हूं। तो मैंने यहाँ पे सर्च किया हूं Seo kaise kare. अब देखिए आपको क्या करना है कि अपने टाइटल में हमेशा ये वाला कीवर्ड दो बार लाना है, कम से कम इसमें इनमें से एक कीवर्ड या फिर दूसरा शब्द, मतलब एक शब्द या दो शब्द आपके टाइटल में रिपीट होना चाहिए, तब जाके आपका टाइटल में एसईओ काम करेगा। और बाकी अपने टेक्स्ट में भी एसईओ आपको रैंक कराना है, मतलब सारा चीज आपको मैच कराना, उसके बाद ही आपका वीडियो यूट्यूब सर्च में जाएगा। तो सारा चीज मैं बताऊंगा, बस वीडियो में एंड तक बने रहो, आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। अब देखिए आपने यहाँ पर सर्च, जैसे कि टाइटल का एक पार्ट आपने दिया, अब यहाँ पर आपको दिमाग लगाना है कि मैं किस प्रकार से टाइटल डालूंगा जो कि मेरे वीडियोस में दोबारा ये सारे शब्द रिपीट हो जाए। तो आपको कैसे करना है, यहां पर देखिए मैं यहां पर क्या करता हूं, एक डंडा लगाता हूं इस प्रकार से, और यहां पर मैं दोबारा लिखता हूं, क्या लिखता हूं, यूट्यूब वीडियो एसईओ कैसे करें। चलिए मैं दोबारा लिख लेता हूं। तो यहां पर मैं लिखता हूं यूट्यूब, यूट्यूब वीडियो, ठीक है, यूट्यूब वीडियो का Seo, Seo kaise kare, kaise kare. तो मैंने सर्च किया यूट्यूब वीडियो का Seo kaise kare, मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया, ठीक है। अब देखिए ये वाला पार्ट मेरा दोनों में आ गया, कैसे करें Seo, यहाँ पर देखो कैसे करें, यहाँ पर देखिए Seo। तो ये हो गया आपका वीडियो का टाइटल, ये परफेक्ट वाला हुआ, यानी कि रिपीट करना अपने शब्दों को, शब्दों को दो बार लाना है। यहाँ पर और किसी तरह से आप लिख सकते थे डिफरेंट तरीके से, आपको बस शब्दों को दो बार लाना है, ठीक है। तो आपका टाइटल का Seo यहाँ पर हो जाएगा कंप्लीट। अब देखिए आगे का प्रोसेस क्या करना है कि अपने टाइटल को यहाँ से कॉपी करना है और कॉपी करके और अपने डिस्क्रिप्शन से सबसे टॉप में एक बार पेस्ट करना है, यहीं पर, बाद में नहीं, अभी आपको पेस्ट करना भाई। अगर आपका टाइटल आपके डिस्क्रिप्शन के टॉप में रहता है तो कहीं ना कहीं यूट्यूब का Seo कुछ इसी प्रकार से काम करता है, आपका वीडियो वायरल होगा, इससे सर्च में जाएगा इस प्रकार से, ठीक है। अब देखिए ये हो गया, यहाँ का आपका काम हो गया कंप्लीट। अब देखिए बाकी अब जैसे Video Upload करते हो, मैंने Video Upload करना सिखाया हूँ ऑलरेडी, तो उस वीडियो को जाकर आप Video Upload करना सीख सकते हो, उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। अब ये सारा चीज आपको करने के बाद आपको यहाँ से अपने वीडियोस को अपलोड कर देना है, अनलिस्टेड में अपलोड करना है। आपने अपना Video Upload करना यहाँ से स्टार्ट कर दिए हो, अब आपका Video Upload हो रहा है। अब मैं आपको चलिए दिखाता हूँ कि कैसे आपको पूरा Seo करना है अपने वीडियोस में। तो देखिए अब आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए आपको जाना अपना वाई टी स्टूडियो ऐप को ओपन करना है। तो मैंने अपना वाई टी स्टूडियो ऐप को ओपन कर लिया। अब आपको अपने वीडियोस में Seo कैसे करना है वो चीज सीखो। यहां पर मैं करता हूं कंटेंट वाली ऑप्शन पर क्लिक। अब दोस्तों मैंने अपना वाई टी स्टूडियो ऐप में अपना उस वीडियो को निकाल लिया हूं जो कि ये वाली। अब यहां से आपको Seo को करना है कंप्लीट। तो कैसे करना है देखिए, आपको बस यहां पर करना क्या है, कैसे Seo करना है वो चीज समझो। बस अपने वीडियोस को निकालना है। वीडियो निकालने के बाद आपको अपने यहाँ पर पेंसिल आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए आपको अपने थंबनेल वगैरह सारा चीज लगा लेना है, जो भी चीज आपको लगाना, थंबनेल लगाना है, सारा चीज लगाना है। अब Seo का पार्ट देखिए, यहाँ पर थंबनेल लगाने के बाद Seo आपको कैसे करना है वो चीज समझो। यहाँ पर देखिए यूट्यूब का जो Seo होता है, बस आपको क्या करना है, पहला काम मैंने आपको बताया कि अपने टाइटल के टाइम आपको ध्यान देना है, बाकी अपने डिस्क्रिप्शन के टॉप में रख देना, बाकी अपने डिस्क्रिप्शन में आपको जितना चीज भरना है, जो भी भरना है सारा चीज भर दो, ठीक है। ये हो गया। अब देखिए भाई आपको यहाँ पर जो आपका टैक्स वाला सेक्शन आता है, तो आपके टाइटल में, जैसे कि मेरा टाइटल में दो कीवर्ड है, यहाँ से यहाँ एक कीवर्ड है और यहाँ से यहाँ एक कीवर्ड है। तो यहाँ पर देखिए एक कीवर्ड को आपको पहले करना है कॉपी। इस प्रकार से आपने कॉपी कर लिया। अब इस कीवर्ड को आपको जाना है यहाँ पर टैक्स वाला सेक्शन पर और यहाँ पर आपको सबसे टॉप में अपना टाइटल को एक बार रखना है और दूसरा कीवर्ड को लेना अपना टाइटल वाला और इसको भी सबसे टॉप में रखना अपना टैक्स वाले सेक्शन में। तो मैंने रख दिया दोनों। यहाँ का आपका काम हो गया कंप्लीट। यहाँ से बस आपको इतने ही काम करना है। अब देखिए आपका वीडियो का लगभग 80% Seo कंप्लीट हो चुका है। बाकी देखिए यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपको अपने टाइटल को अपने टाइटल सेक्शन में, डिस्क्रिप्शन के टॉप में और टैक्स के टॉप में, बस ये तीनों काम करते हो तो आपका जो Seo का काम होता है वो 80% यानी कि 80% काम हो गया। अब 20% Seo आपको कैसे करना है, कहां से करना है, चलिए मैं आपको लाइव दिखाता हूं। अब इतना जब हो जाए उसके बाद अपने वीडियोस को एक बार यहां पर कर लेना है सेव।
आपको यहाँ पर एक बार सेव कर लेना। चलिए मैं फटाक से सेव कर लेता हूँ, बाकी का एसईओ आपको दिखाता हूँ कि आपको कहाँ से करना है। जैसे सेव होता है तो यहाँ पर देखिए भाई, आपको एसईओ चाहो तो खुद से भी कर सकते हो, लेकिन खुद से करने में ज़्यादा दिमाग लगता है, ज़्यादा दिमाग पर प्रेशर आपका होगा तो फिर वीडियो बनाने में दिक्कत होगा। इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा यहाँ पर एक एप्लीकेशन यूज कर लेना एसईओ करने के लिए, जो कि परफेक्ट काम करता है, बिड आईक्यू। आपको कोई भी पैसा वगैरह नहीं लगेगा, बिड आईक्यू एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, यूट्यूब से सर्टिफाइड है और इससे आप अपना एसईओ कंप्लीट कर सकते हो। पर्सनली मैं भी अपना एसईओ सारे वीडियोस का यहीं से करता हूं। तो बिड आईक्यू एप्लीकेशन को जैसे ओपन कर लेते हो भाई, तो देखिए आपका इस प्रकार से इंटरफेस खुल जाएगा और वो वीडियो आपका यहाँ पर दिख जाएगा, वाई टी स्टूडियो ऐप के जैसा यहाँ पर दिख जाएगा। देखते हैं मेरा यहाँ पर वो वीडियो आ चुका है, वीडियो यहाँ पर आ गया। अब देखिए अपने वीडियोस को यहाँ से बस एक बार ओपन कर लेना है और यहाँ पर देखिए वीडियो जैसे ओपन करेंगे तो आपका एसईओ स्कोर भी दिखेगा, जो कि 19% यहाँ पर मेरा भी शो हो रहा है, क्योंकि मैंने दो टैग डाला हूँ टाइटल वाला, तो 19% शो हो रहा है। लेकिन यहाँ पर एसईओ स्कोर आपको बढ़ाना है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर आपको बढ़ाना है, इसे इंक्रीज करना है और जैसे इंक्रीज होगा तो आपका एसईओ कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, आप चाहो तो वाई टी स्टूडियो ऐप से भी अपना एसईओ पूरा कर सकते हो, लेकिन वहां पर आपको ज्यादा बोले आपको ज्यादा दिमाग लगाना होगा, तो इसलिए इस एप्लीकेशन का यूज कर लेना, चुटकियों में आपका एसईओ कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए आपको तीन कीवर्ड सजेशन करेगा, तो इन तीनों कीवर्ड को प्लस पर क्लिक करना है, प्लस पर क्लिक करना है, प्लस पर क्लिक करना है, आपको यहाँ पर पब्लिक एंड सेव पर क्लिक करना है। एक बार जैसे क्लिक करेंगे थोड़ा सा वेट करना है, आपका एसईओ यहाँ पर देखते हैं बयालीस प्रतिशत हो चुका है। अब देखिए दोबारा आपको क्या करना है, फिर से आपको तीनों को दोबारा तीन कीवर्ड फिर से रिकमेंड करेगा, बस तीनों को इस प्रकार से सेलेक्ट कर देना है और यहाँ पर पब्लिक एंड सेव पर क्लिक कर देना है। तो जैसे करेंगे तो फिर से आपका एसईओ स्कोर यहाँ पर भी इंक्रीज होगा, कुछ ना कुछ बढ़ेगा। और जब आपका यहाँ पर 44%, 46% हो जाए तो आपको छोड़ देना है। यहाँ पर फिर से रिकमेंड करेगा तीन, फिर से तीनों को बस ऐड करके और सेव कर देना आपको। यानी कि यहाँ पर आपको दो बार, तीन बार, चार बार आपको यहाँ पर रिकमेंड करेगा तीन तीन कीवर्ड, तो बस आपको प्लस पर क्लिक करते जाना इस प्रकार से और आपको यहाँ पर पब्लिक एंड सेव पर क्लिक कर देना है। तो धीरे धीरे करके क्या होगा कि आपका एसईओ स्कोर यहाँ पर 46% हो जाएगा या फिर 44%। मैं आपको दिखाता हूँ, अभी यहाँ पर मेरा होगा, अभी आपको दिखाता हूँ, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर तीन चार बार यहाँ पर मुझे रिकमेंड किया तीन तीन कीवर्ड और सारा मैंने ऐड कर दिया। तो देखिए मेरा एसईओ स्कोर यहाँ पर 46% छोड़ दो, 48% हो चुका है, 48%। और ये सबसे जबरदस्त एसईओ हुआ। अगर 44 हो जाता है, 46 हो जाता है, 48 हो जाता है तो आपका एसईओ कंप्लीट हो चुका है। अब भाई इतने ही आपको काम करना है। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए आपको बस ये सारा हो गया, आपका टैक्स लग गया। यहाँ पर देखिए मैं वाई टी स्टूडियो ऐप को दोबारा ओपन करता हूँ, एक बार रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पर जाता हूँ पेंसिल आइकन पर और आपको दिखाता हूँ मेरा सारा टैक्स अभी लग गया होगा। यहाँ पर देखिए सारा टैक्स मेरा लग चुका है। और ये हुआ आपका परफेक्ट एसईओ जो कि आप vidIQ application के द्वारा कर सकते हो। तो इसी प्रकार से पर्सनली मैं अपना एसईओ करता हूँ, बाकी कोई ज़्यादा दिमाग नहीं लगता, बस अपने टाइटल को अपने टाइटल सेक्शन में, डिस्क्रिप्शन के टॉप में और टेक्स्ट के टॉप में आपको डाल देना है और बाकी आपको vidIQ application से एसईओ कर देना है। आपका वीडियो का एसईओ कंप्लीट हो जाएगा और आपका वीडियो यूट्यूब सर्च में जाएगा हंड्रेड परसेंट। बाकी अगर आपका वीडियो सही नहीं होगा, अगर आपका वीडियो में ऑडियंस रिटेंशन कम होगा तो आपका वीडियो नीचे आ जाएगा, अगर आपका सारा चीज़ सही होगा तो आपका वीडियो यूट्यूब सर्च में रह जाएगा। और यही होता है काम, बाकी ज़्यादा यहाँ पर दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।